Mirzapur three का जादू गुड्डू भैया अपनी ऑडियंस पे चला पाए हो या नहीं, लेकिन गुड्डू पंडित ए के ए अली फजल हमें फिर से दिखने वाले हैं opposite Samantha Prabhu in the film Rakta Brahmand. जी हाँ, ये काफी एक्साइटिंग पेयरिंग होने वाली है कंसिडरिंग the fact कि ये दोनों ही बहुत बेहतरीन एक्टर्स हैं और ये एक मल्टी स्टारर फिल्म होगी जिसमें आपको वामिका गैबी और साथ में आदित्य रॉय कपूर भी दिखेंगे। लेकिन आज की कहानी इस बारे में नहीं है, आज हम बात करेंगे fashion 2 के बारे में। जी हाँ, सही सुना आपने, Madhur Bhandarkar ने उनतीस अक्टूबर दो हज़ार आठ में एक फिल्म लिखी और डायरेक्ट की थी जिसका नाम था fashion, जिसमें हमें priyanka chopra, kangana ranaut जैसे सुपरस्टार्स दिखे थे और ये फिल्म अपने टाइम की एक काफी बड़ी सुपरहिट थी। तो क्या इसका सीक्वल आने वाला है, इस पर एक बड़ी खबर सामने आई है, तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्ते and hello everyone, it's me Prisha and you are watching Uncut. Madhur Bhandarkar film industry के एक ऐसे डायरेक्टर हैं जिन्होंने हीरोइन, fashion और कैलेंडर गर्ल्स जैसी फिल्म डायरेक्ट कर कर फिल्म इंडस्ट्री के काफी सारे राज खोले थे। बॉलीवुड की इंडस्ट्री जितनी लैविश और अच्छी दिखती है बाहर से, उतने ही डार्क सीक्रेट्स हैं इस इंडस्ट्री के और कहीं ना कहीं Madhur Bhandarkar ने अपनी स्टोरीज में इस इंडस्ट्री का एक डार्क साइड दिखाने की कोशिश भी करी है। अगर fashion फिल्म की मैं बात करूं तो दो हज़ार आठ में fashion फिल्म आई थी, इसमें हमें kangana ranaut दिखी थी विद priyanka chopra और उस टाइम पर इस फिल्म के गाने, इस फिल्म का fashion सब कुछ टिप टॉप था। लोगों को इसकी कहानी बहुत ज्यादा पसंद आई थी और सच बताऊं तो उस टाइम पर जितने भी एस्पायरिंग मॉडल्स या एक्टर्स थे उन लोगों को उस फिल्म से काफी कुछ सीखने को मिला था in terms of about the industry और आखिर कैसे इस इंडस्ट्री में काम किया जाता है और कैसे हम सबको बहुत ज्यादा जागरूक और अवेयर रहना चाहिए while being in this industry. So I feel it's safe to say कि Madhur Bhandarkar का जो एक इम्पैक्ट रहा है through his films about the film industry और the fashion industry, वो काफी ज्यादा बड़ा है। इस फिल्म में हमें लीड रोल में priyanka chopra दिखी थी जो एक स्ट्रगलिंग मॉडल होती हैं और वो काफी सारे मतलब दाव पेच खेल कर she just has one vision and goal and that is to reach on top. वो उसके लिए अपने पेरेंट्स से भी लड़ लेती हैं, सोसाइटी से भी लड़ लेती हैं और कई सारी छोटी मोटी गलतियां कर कर वो बर्बाद हो जाती हैं। और उसी फिल्म में हमें सोनाली के रोल में kangana ranaut भी दिखी थी जिनके मीम्स आज तक भी बहुत ज्यादा फेमस हैं। Kangana was highly appreciated for her performance in the film क्योंकि उन्होंने एक ऐसी मॉडल का रोल किया था जो शो स्टॉपर है लेकिन उसके पास सब कुछ होकर भी मेंटल स्टेबिलिटी और डिसिप्लिन नहीं है। इस फिल्म के सभी कैरेक्टर्स की जो इंडिविजुअलिटी थी वो बहुत ही ज्यादा इंस्पायरिंग थी और उसी के बाद Madhur Bhandarkar came up with an another film on the film industry and that was Heroine, जिसमें हमें करीना कपूर दिखी थी ऑपोजिट अर्जुन रामपाल। ये फिल्म भले ही बॉक्स ऑफिस पर उतना अच्छा कलेक्शन नहीं कर पाई, लेकिन लोगों के दिलों और माइंड पर इसने काफी बड़ी छाप छोड़ी थी। I have personally interviewed Madhur Bhandarkar और उन्होंने मुझे एक ऐसा किस्सा बताया था जिसने मेरे होश उड़ा दिए थे। उन्होंने मुझे ये बताया कि कैसे वो एक बार एयरपोर्ट पे थे और उनके पास एक फैमिली आई जिसमें जो फादर थे फैमिली में वो मधुर भंडारकर को thank you बोल रहे थे। जब मधुर जी ने पूछा कि आखिर आप मुझे thanks क्यों बोल रहे हो, तो उन्होंने कहा कि पहले मेरी बेटी का सपना था कि वो एक मॉडल बनेगी, वो अपनी इंजीनियरिंग छोड़कर सिर्फ मॉडलिंग परस्यू करना चाहती थी, लेकिन आपकी फिल्म देखने के बाद उस चीज ने उस पर इतना बड़ा इम्पैक्ट डाला कि उसने अपने गोल को परस्यू करने से पहले बहुत फूक फूक के कदम रखे और उसके बारे में फिर से सोचना शुरू किया। So this is the kind of impact Madhur Bhandarkar की फिल्म्स have on people. आपको fashion फिल्म कैसी लगी थी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अब बात करें fashion to की, तो fashion to का जो प्लॉट है, जो थीम है, वो सब कुछ डिसाइड हो चुका है अकॉर्डिंग टू मधुर भंडारकर। और सोर्सेज ने ये भी बताया है कि वो फिल्म को लेकर बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं, पर एक ट्विस्ट ये है कि इस बार वो चाहते हैं कि ये एक थिएट्रिकल रिलीज ना होकर एक ओ टी टी रिलीज हो, और हीरा मंडी का कॉन्सेप्ट देखते हुए उन्होंने सोचा है कि वो fashion को भी as a web series release करेंगे। तो भैया ये देखना तो बहुत इंटरेस्टिंग होगा कि आखिर fashion to के सीक्वल में मधुर भंडारकर किसको कास्ट करते हैं। If you ask me, I feel Sobhita Dhulipala बहुत अच्छा रोल कर पाएंगी क्योंकि वो दिखती भी एकदम मॉडल जैसी हैं और उनका जो फेस कट है, उनकी जो एक्टिंग है, बाप रे, she will kill it in this film. आपको क्या लगता है कौन सी एक्ट्रेस इस फिल्म के लिए सबसे ज्यादा सूटेबल रहेगी, मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा ये अपडेट अगर आपको पसंद आया हो then you know what to do. Make sure that you comment your opinions below, like this video, share this with your friends and family, and if you see that bell icon there, do not forget to press it and do subscribe to Uncut.